हम इनसिक्योर क्यों फील करते हैं और हम अपनी इनसिक्योरिटीज़ को कैसे दूर कर सकते हैं, आज मैं इसी के बारे में बात करूंगी। हाय, मेरा नाम है प्रीति और स्वागत है आपका मेरे चैनल Jazba में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि अपनी insecurity को हम कैसे दूर कर सकते हैं। हम इनसिक्योर कब फील करते हैं? हम इनसिक्योर तब फील करते हैं जब हमें खुद के ऊपर ट्रस्ट नहीं होता है, या फिर किसी रिलेशन को लेकर के अगर हम इनसिक्योर होते हैं तो उस रिलेशन पर हमें ज़्यादा कुछ ट्रस्ट नहीं होता है। तो हमें सबसे पहले तो यही है कि अपने ऊपर ट्रस्ट रखना है, आपको अपने ट्रस्ट को बनाकर रखना है। आपको ये मानना है कि कुछ भी हो बट आपके साथ कुछ भी गलत नहीं होगा, और मान लीजिए कुछ गलत होता भी है तो उसे सही करने की हिम्मत आप रखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि खुद को आप मेंटली और इमोशनली स्ट्रांग बनाइए। हर छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर के आप परेशान होना छोड़ दीजिए। अगर आप हर छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर के जल्दी डिस्टर्ब होते हैं तो ये करना आपको छोड़ना होगा। हर प्रॉब्लम को आपको एक चैलेंज की तरीके से लेना होगा। हर प्रॉब्लम को आप पॉजिटिविटी और कॉन्फिडेंटली फेस करिए। जब आप हर चीज़ को एक चैलेंज की तरीके से लेने लगेंगे, उसे फेस करने लगेंगे, तो ये आपकी हैबिट में आ जाएगा और इस चीज़ से आप अपने आप को स्ट्रॉन्ग बना पाएंगे। आप मेंटली और इमोशनली खुद को स्ट्रॉन्ग बना पाएंगे। अगर हम हर छोटी बड़ी चीज़ों में बहुत जल्दी परेशान हो जाते हैं, हर छोटी-छोटी चीज़ों को हम बहुत बड़ा बना करके देखने लगते हैं, तो फिर हम हमेशा ही इनसिक्योर फील करते हैं। इससे हमारा कॉन्फिडेंस भी कम होता है और हम किसी भी प्रॉब्लम को अच्छे से फेस नहीं कर पाते हैं। अगर हम ये मान लें कि हमारे कंट्रोल में बस हमारा काम ही है, हम सिर्फ अपने काम पर ही फोकस करते हैं, हम ऑनेस्टी के साथ अपने काम को करते हैं, बाकी चीज़ों को हम टाइम और नेचर के ऊपर छोड़ देते हैं, तो फिर ऑलमोस्ट चीज़ें जो है वो अपने आप ही ठीक हो जाती हैं। काफ़ी प्रॉब्लम हमारी लाइफ में कम हो जाती हैं। हमारी लाइफ में एक्चुअली इतनी प्रॉब्लम होती नहीं है जितनी हम खुद क्रिएट कर लेते हैं। हम अननेसेसरी चीज़ों को अपने मन में भर लेते हैं और हमेशा ही हम उसी के बारे में सोचते रहते हैं, ऐसी चीज़ों को सोचते रहते हैं जिसका कोई मतलब नहीं होता है, और इसी से हम अपनी लाइफ में परेशान रहते हैं और इनसिक्योर फील करते हैं। कहते हैं हम सब का मालिक एक है। जब हम सब का मालिक एक है तो फिर insecurity कैसी? जब हम अपने आप को देखते हैं और दूसरों को देखते हैं, यानी कि जब हम दूसरों से अपने आप को कंपेयर करते हैं, हम किसी को देखते हैं और मन ही मन अपने बारे में सोचते हैं, हमें ये लगता है कि वो पर्सन जो है वो हमसे आगे है, या फिर हम अपने आप को कम समझने लगते हैं। हम दूसरों से अपना कंपेयर करना जब स्टार्ट करते हैं, मन ही मन जब हम इस तरीके की चीज़ों को सोचने लगते हैं, अपना कंपेयर करने लगते हैं, तो हमारे अंदर insecurity आने लगती है। फिर हम जेलस भी फील करते हैं, इससे जेलसी भी हमारे मन में आने लगती है। जब हम खुद पर ट्रस्ट करते हैं, खुद को एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो फिर हम अपने आप को ग्रूम करने के लिए खुद के अंदर चेंजेस लाते हैं। बट जो चेंजेस हमारे अंदर आते हैं वो खुद के लिए होते हैं, वो दूसरों के लिए नहीं होते हैं। वो चेंजेस हम खुद के लिए करते हैं, दूसरों को दिखाने के लिए बिल्कुल नहीं करते हैं, या फिर दूसरों के आगे खुद को साबित करने के लिए नहीं करते हैं। जब इस तरीके की हम खुद के लिए कोई काम करते हैं, खुद में चेंजेस हम अपने ग्रूमिंग के लिए लाते हैं या खुद के लिए लाते हैं, तो इससे फिर हमारे अंदर पॉजिटिविटी आती है, हमारे अंदर जेलसी भी जाने लगती है और insecurity भी दूर रहती है। दूसरों को उनके अचीवमेंट्स के लिए आप अप्रिशिएट करिए।
अगर किसी ने भी कुछ भी अच्छा काम किया है या किसी के अंदर भी कुछ भी अच्छी चीज़ है तो उस चीज़ की तारीफ़ आप ज़रूर करें, बट उस चीज़ से अपना कंपेयर बिल्कुल ना करें, क्योंकि अगर हम कंपेयर करते हैं तो insecurity होती ही होती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम जब कंपेयर करते हैं तो हमें अच्छा फील होता है, हम ये सोचते हैं कि हम उनसे बेटर हैं, बट ये सोच जो है ये गलत है, ये कभी ना कभी हमारे सैड होने का रीज़न बन सकता है। तो इस चीज़ का भी ज़रूर ध्यान रखें। अगर आपसे कोई गलती होती है तो अपने आप को गिल्टी फील ना कराएं। आपसे जो गलती हुई है उसे आप देखिए, आप ये सोचिए कि आपसे कहाँ, क्या और कैसे गलती हो गई, और उस चीज़ को आप एक्सेप्ट करिए और उसे ठीक करने के लिए एफर्ट डालिए। आगे वो चीज़ फिर से ना हो, इस चीज़ का ध्यान रखिए। अपनी गलतियों पर आप हंसिए, उसके लिए आप खुद को ब्लेम बिल्कुल मत करिए, क्योंकि जब हम खुद को ब्लेम करते हैं या खुद से नाराज़ होते हैं तो हम कुछ भी अच्छा या बेटर नहीं कर पाते हैं। तो अपने आप को ब्लेम ना करिए और ना ही खुद से नाराज़ होइए, क्योंकि गलती जो है ये हर किसी से होती है। तो अपनी गलती को रिकॉग्नाइज़ करिए और उसे ठीक करने की कोशिश करिए। दूसरों की आप हेल्प करिए, छोटी बड़ी जो भी हेल्प आप दूसरों की कर सकते हैं या दूसरों के लिए आप जो कर सकते हैं वो ज़रूर करिए, क्योंकि जब हम दूसरों के लिए कुछ करते हैं, चाहे वो छोटी सी छोटी चीज़ ही क्यों ना हो, अगर हम कुछ भी दूसरों के लिए करते हैं तो इससे हम अंदर से अच्छा फील करते हैं, इससे हम अपने आप को इम्पोर्टेंस देते हैं। हमारी इम्पोर्टेंस दूसरे समझे ना समझे, बट हम खुद की इम्पोर्टेंस को समझने लगते हैं। अगर किसी रिलेशन को लेकर के आपके मन में कोई भी insecurity है तो आप उस पर्सन से ज़रूर बात करें। आपके जो भी थॉट्स हैं, जो भी फीलिंग्स हैं, उन सारी चीज़ों को आप उस पर्सन से शेयर करें। आप उसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करें। जब आप उसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करेंगे तो आपके बीच ज़्यादा बातें होंगी, आप अपनी चीज़ों को उनसे कहेंगे, और जब हम अपने मन की बात को किसी से कहते हैं तो हम काफ़ी अच्छा फील करते हैं। इससे हमारे मन की insecurity भी दूर होती है और इससे हमारा ट्रस्ट भी बढ़ता है। उस पर्सन पर भी आप ट्रस्ट रखिए और अपने ट्रस्ट को उसके मन में बनाए रखने के लिए आप ऑनेस्ट रहिए। कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ें मिल करके बड़ी चीज़ों की वजह बनती हैं, तो इन छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान आपको ज़रूर रखना है। आपको साथ में टाइम स्पेंड करना है, अपने थॉट्स को, अपनी फीलिंग्स को शेयर करना है, खुद भी ट्रस्ट बना करके रखना है और आपके ऊपर वो ट्रस्ट कर सके इसके लिए आपको ऑनेस्ट बन के रहना है। अपने रिलेशन को अच्छा बनाए रखने के लिए या फिर स्ट्रॉन्ग बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ये आपकी है। तो आप हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि आप अपने रिलेशन के लिए जो भी कर सकते हैं वो खुद करिए। किसी थर्ड पर्सन को अपने रिलेशन को ठीक करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी बिल्कुल मत दीजिए। किसी भी पर्सन को इसमें इन्वॉल्व बिल्कुल ना करें। हर किसी को इस चीज़ से दूर रखें। रिलेशन का मतलब है ट्रस्ट, रिस्पेक्ट और फ्रीडम। जहाँ पर ट्रस्ट होता है, फ्रीडम होती है, रिस्पेक्ट होती है, वहाँ पर ना तो जेलसी होती है, ना डर होती है और ना ही किसी तरीके की कोई भी insecurity होती है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपके रिलेशन में ये तीनों चीज़ें होनी चाहिए। आपकी इंपॉर्टेंस सबको समझ में आएगी। इस तरीके से आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को ऑनेस्टी के साथ पूरा करिए। बाकी चीज़ों को आप टाइम पर छोड़ दीजिए, जो भी होगा वो अच्छा ही होगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Take care, bye bye.